हेलो दोस्तों, मैं हूं जगदीश जोशी। आज के इस video में हम लोग Schneider ATV340 इस vfd के बारे में जानेंगे। बिल्कुल डिटेल में मैं आप लोगों को इसकी wiring समझाऊंगा। ओके, तो इसकी wiring समझने के लिए हम लोग एक काम करते हैं, पेज नंबर 71 पे चलते हैं। तो 71 पे आप लोगों को इस vfd के जितने भी कंट्रोल के टर्मिनल्स हैं वो आप लोगों को देखने को मिलेंगे। मैं सभी टर्मिनल्स के बारे में आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे समझाऊंगा और इसके पावर के connection भी हम लोग समझेंगे, ठीक है। अगर आप लोग इस vfd में देखोगे तो आप लोगों को सोर्स और सिंक का ऑप्शन मिलेगा। जैसे कि मैं आप लोगों को अपनी पुराने लेक्चर्स में भी बता चुका हूं कि vfd में हम लोगों के पास सोर्स और सिंक ये दो टाइप के कनेक्शंस करने का एक ऑप्शन रहता है। ओके, पहले हम लोगों के पास पीएलसी में भी इस टाइप से सोर्स और सिंक का ऑप्शन रहता था। कुछ पीएलसी सिर्फ सिंक में आती थी, कुछ सिर्फ सोर्स में आती थी, बट आज के टाइम में जितनी भी पीएलसी आती हैं उनको हम लोग सोर्स और सिंक दोनों टाइप से उनके कनेक्शंस कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे जैसे भी आप लोगों को connection करने हो, सोर्स में करने हो या फिर सिंक में करने हो, आप लोग उसके connection vfd में कर सकते हो। अब ये जो मॉडल है ATV340, इस vfd के साथ में आप लोग चाहो तो मल्टीपल vfd connect कर सकते हो, क्योंकि इसमें इथरनेट पोर्ट एक्स्ट्रा दिए हुए रहते हैं कम्युनिकेशन पर्पस के लिए। ओके, एंड यहाँ पे अगर आप लोग नीचे देखोगे तो यहाँ पे मेंशन भी है। ओके, यहाँ पे आप लोगों को दो एडवांस्ड इथरनेट पोर्ट मिल जाते हैं, ETH1 और 2। अब ये ETH1 और 2, ये देखो 2 यहाँ पे दिया हुआ है और 1 भी यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो ये दो पोर्ट्स हम लोगों को मिल जाते हैं जिससे कि हम लोग एज अ मॉड बस हम लोग मल्टीपल अपने डिवाइसेस को कनेक्ट कर सकते हैं। मान के चलो VFD, HMI, PLC इस तरीके से अगर आपके पास है तो उन सभी को आप लोग एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब अगर हम लोग यहाँ पे आर वन ए और R one B, R one C in terminals के बारे में बात करें तो ये कंट्रोलिंग के टर्मिनल्स होते हैं। इनको हम लोग कंट्रोलिंग में यूज़ करते हैं अपने कॉन्टैक्टर के साथ में ज़्यादातर टाइम। ओके, मान के चलो कि इस vfd को पावर देने के लिए हम लोगों ने एक पावर का कॉन्टैक्टर लगा रखा है और उस पावर के कॉन्टैक्टर को जब हम लोग होल्ड करेंगे तो हम लोग होल्डिंग के लिए क्या काम करते हैं, उसी कॉन्टैक्टर का एनओ यूज़ करते हैं। तो हम लोग क्या काम कर सकते हैं, हम लोग यहाँ पे आर वन ए और आर वन सी इन दो टर्मिनल्स को हम लोग होल्डिंग एनओ के सीरीज में लगा सकते हैं, जिससे होगा क्या कि इन केस अगर मान के चलो इस vfd में कोई भी एरर जनरेट होता है, कोई भी अलार्म जनरेट होता है, तो उस केस में आपका वो पावर वाला कॉन्टैक्टर ऑफ हो जाएगा और उससे आपकी vfd की पावर जो है वो कट हो जाएगी। ओके, तो उससे आपकी मोटर ऑटोमेटिक ही ऑफ हो जाएगी। तो अगर हम लोग ये चाहते हैं कि vfd में अगर किसी भी तरीके का कोई भी अलार्म जनरेट होता है या कोई भी एरर जनरेट होता है तो उस केस में हमारी मोटर ऑफ हो जानी चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे इन कंट्रोलिंग के टर्मिनल्स को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे are to ए और are to सी ये दो टर्मिनल्स भी दिए हुए हैं, इनको मैं आगे आप लोगों को समझाऊंगा। उसके अलावा यहाँ पे हम लोगों को एक्स, मतलब एक्सटर्नल पावर सप्लाई के लिए 24 वोल्ट और 0 वोल्ट ये मिल जाता है, ठीक है। मतलब कि 0 और 24 इन दोनों के बीच का वोल्टेज अगर आप लोग मेजर करोगे तब जा करके आप लोगों को यहाँ पे 24 वोल्ट मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर भी लिखा हुआ है जो 1 है यानी कि 1 ये वाला टर्मिनल है, तो 1 हम लोगों का 24 volt in out maximum supply means कि 200 मिली एम्स तक का लोड आप लोग इन टर्मिनल्स के ऊपर डाल सकते हो। और जो दो नंबर है ये एस टी ओ है सिर्फ टॉर्क ऑफ के लिए, ठीक है। तो अगर एम्बेडेड सिस्टम अगर आप लोग यूज़ कर रहे हो ATV340 में तो वो आप लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। इसके लिए इन लोगों ने ये मैनुअल यहाँ पे दिया हुआ है, इसको भी हम लोग इन फ्यूचर डिस्कस करेंगे। ओके, एंड उसके बाद P T I, P T O ये दो आ, हम लोगों को टर्मिनल्स मिल जाते हैं यहाँ पे सी एन फाइव और सी एन फोर, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों का पी एल सी से पल्सेस आएंगी और यहाँ पे अगर मान के चलो पी टी ओ जो है ये pulse train out can be use to connect to a second A T V three forty P T I. तो अगर मान के चलो अगर आपके पास कोई एक्सटर्नल, वैसे आप लोग अदर VFDs को भी कम्युनिकेट कर सकते हो वाया इथरनेट और वाया यहाँ पे इस पी टी ओ टर्मिनल्स के थ्रू, ठीक है। एंड उसके बाद यहाँ पे अगर आप लोग नीचे की तरफ आओगे तो नीचे की तरफ एक तो यहाँ पे डिजिटल कॉमन टर्मिनल दिया हुआ है, ठीक है। और उसके अलावा यहाँ पे डिजिटल यहाँ पे आप कुछ आउटपुट्स दिए हुए हैं और कुछ इनपुट्स टर्मिनल दिए हुए हैं। ये कंट्रोलिंग के टर्मिनल्स हैं डिजिटल इनपुट और आउटपुट्स के, ठीक है। और नीचे यहाँ पे कुछ आप लोगों को एनालॉग के इनपुट टर्मिनल्स मिल जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ, मिलेगा भी आप लोगों को एनालॉग आउटपुट, ये एट नंबर का एनालॉग आउटपुट है आप लोगों का, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों का देखोगे अगर आप लोग तो पाँच नंबर जो है वहाँ पे आप लोग इनकोडर कनेक्ट कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे पाँच नंबर कौन सा है, यहाँ पे पाँच नंबर मिलेगा आपको सी एन यहाँ पे थ्री, ठीक है। यहाँ पे ई एन सी जो लिखा हुआ है यहाँ पे आप लोग इनकोडर कनेक्ट कर सकते हो इस vfd के अंदर। और जो सिक्स नंबर है वो डिजिटल आउटपुट है to connect a contactor also usable as D I. Okay, तो सिक्स नंबर जो है ये आपके एनालॉग मतलब डिजिटल आउटपुट्स हैं और सेवन नंबर जो है ये आपके डिजिटल इनपुट्स है। ओके, ये सेवन नंबर जो है ये आपके डिजिटल इनपुट्स हैं, वन टू फाइव यहाँ पे दिए हुए हैं। उसके बाद एट नंबर में ये एनालॉग आउटपुट है। ओके, तो एनालॉग आउटपुट ये आपका एट नंबर हो गया, ठीक है, ए क्यू वन, ठीक है। यहाँ पे आप लोग कोई भी एनालॉग आउटपुट अपना कनेक्ट कर सकते हो टेन वोल्ट डी सी और टेन मिली एम्प्स तक का लोड अगर आपके किसी भी एनालॉग आउटपुट का है तो वहाँ पे आप लोग इसको सिंपली अपने vfd के साथ में कनेक्ट कर सकते हो। और उसके अलावा जो नाइन नंबर वाला टर्मिनल है ये आपका एनालॉग इनपुट है, जहाँ पे आप लोग अपने किसी भी पोटेंशियोमीटर को कनेक्ट कर सकते हो। ये नाइन नंबर वाला टर्मिनल है A I one. Okay, and again आप लोगों के पास यहाँ पे कुछ डिफरेंशियल एनालॉग इनपुट्स हैं जिनको आप लोग मल्टीपल पर्पज़ के लिए यहाँ पे यूज कर सकते हो ये वाले, ठीक है। यहाँ पे ए आई टू और यहाँ पे देखो ये टर्मिनल्स दिए हुए हैं। अगर आप लोग चाहो तो पीएलसी से भी आप लोग इन टर्मिनल्स को इनपुट कोई भी देना रहेगा तो वो आप लोग दे सकते हो, ठीक है। तो ये तो हो गए हम लोगों के कि भाई ये कंट्रोलिंग के टर्मिनल्स। अब अगर मैं आप लोगों को पावर के टर्मिनल्स के बारे में बताऊं, जैसे कि मैंने आप लोगों को ऊपर बताया था कुछ टर्मिनल्स होते हैं हम लोगों के पास R one A, R one B और आर वन सी। अब ये जो टर्मिनल्स होते हैं ना, इनको मैं आपसे कह रहा था कि आप लोग अपने होल्डिंग एनओ के सीरीज में लगा दो। तो यहाँ पे देखो ये सीरीज में लगाया हुआ है आर वन ए और आर वन सी को, ओके, ये आर वन ए और आर वन सी है। ये तो नॉर्मली आप लोगों का आर वाई बी यहाँ पे आएगा और आपके vfd के L one, L two, L three या आर एस टी इन टर्मिनल्स पे कनेक्ट हो जाएगा। और नीचे आउटपुट में यू वी डब्ल्यू या फिर T one, T two, T three जो ये टर्मिनल्स हैं यहाँ पे आप लोगों की मोटर कनेक्ट हो जाएगी, ओके। उसके अलावा हम लोग इस vfd को पावर देने के लिए हम लोग एक कॉन्टैक्टर को यूज़ करेंगे। देखो यहाँ पे कॉन्टैक्टर का एक मतलब कॉन्टैक्टर के जो पावर वाले टर्मिनल्स होते हैं, ठीक है, वो यहाँ पे दिखाए हुए हैं। कॉन्टैक्टर यहाँ पे, कॉन्टैक्टर कॉइल यहाँ पे दी हुई है। और यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो सबसे पहले तो हम लोगों का यहाँ पे एक ब्रेकर दिया हुआ है, उसके बाद क्यू थ्री यहाँ पे एक स्विच दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एस टू और एस वन ये दो दिए हुए हैं, N O N C push button, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो ये हम लोगों का कॉन्टैक्टर है, ए वन ए टू इसकी कॉइल है और ये के वन के एम वन जो ये कॉन्टैक्टर है इसका एनओ दिया हुआ है, ये होल्डिंग एनओ होता है। और ये R one A R one C ये एनओ है इसका, ओके, ये ये वाला एनओ है, ये कॉमन है इसका, ये एनओ है, ये टर्मिनल यहाँ पे दिया हुआ है। अब ये टर्मिनल आपकी vfd को सेफ्टी प्रोवाइड करवाता है। अगर आपकी vfd कोई अलार्म जनरेट करती है या फिर कोई भी एरर जनरेट करती है तो उस केस में आपके मोटर जो है वो सप्लाई से डिस्कनेक्ट हो जाएगी, ओके, क्योंकि ये कॉन्टैक्टर ऑफ हो जाएगा तो आपकी vfd में यहाँ से पावर नहीं जाएगी और आपकी vfd यहाँ पे ऑफ हो जाएगी, नीचे यहाँ पे लिखा हुआ भी है, ओके। तो इस तरीके से जो हम लोगों की A T V three forty ये vfd है, इसके कनेक्शंस वगैरह होते हैं। I hope कि समझ में आया होगा आप लोगों को। बाकी इन फ्यूचर एक प्रैक्टिकल लेक्चर भी हम लोग लेके आएंगे। जितनी भी vfd के बारे में मैं आप लोगों को यहाँ पे connection समझा रहा हूँ, मेरा मेन मकसद ये है कि लगभग सभी वीएफडीज़ के जो connection होते हैं वो लगभग लगभग सेम ही होते हैं। कुछ vfd में आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाएंगे, कुछ एक्स्ट्रा एनालॉग इनपुट्स मिल जाएंगे, एनालॉग आउटपुट्स मिल जाएंगे, मल्टीपल कम्युनिकेशन के मेथड्स मिल जाएंगे, ओके, और एक से ज़्यादा कम्युनिकेशन के यहाँ पे पोर्ट्स मिल जाएंगे आप लोगों को। तो ये कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स होते हैं vfd में। आप लोग इनकोडर यूज़ कर सकते हो, मल्टीपल इनकोडर्स यूज़ कर सकते हो, मल्टीपल यहाँ पे आउटपुट्स मिल जाएंगे आप लोगों को, इनपुट्स टर्मिनल मिल जाएंगे। बस यही फीचर्स होते हैं। बाकी connection वगैरह आप लोगों को लगभग लगभग सभी vfd में सेम मिलेंगी और जितनी भी vfd के connection मैं आप लोगों को बता रहा हूँ उनके प्रैक्टिकली भी वीडियो इन फ्यूचर में आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। बाकी अगर आप लोग R L C, P L C, V F D, H M I, SCADA, AutoCAD, electrical, इनमें से कोई भी अगर बिल्कुल जीरो लेवल से कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो तो आप लोग हमारी वेबसाइट या एंड्रॉयड ऐप से कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। सो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।